नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Girish, आप देख रहे हैं Girish friends YouTube channel. Friends, Aaj Ke Iss Video में हम इन bc547 ट्रांजिस्टर का यूज करके कैसे Wireless गैजेट बनाने जा रहे हैं, जो कि सभी के घर में होना ही चाहिए और ये डेली यूज में काफी ज्यादा काम आएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना। अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक bc547 ट्रांजिस्टर लिया, आप लोग देख सकते हो, और इसकी पिन का नाम आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो इसके बाद हम लेंगे एक और bc547 ट्रांजिस्टर और इसके बाद हम इस पहले ट्रांजिस्टर के बेस पिन को और दूसरे ट्रांजिस्टर के एमिटर पिन को आपस में शोल्डर कर लेंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक और ट्रांजिस्टर लिया और इस बार हम इस ट्रांजिस्टर के एमिटर पिन को दूसरे ट्रांजिस्टर के बेस पिन के साथ शोल्डर कर लेंगे। और उसके बाद हम इन तीनों ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पिन को आपस में शोल्डर कर लेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पर इस कॉपर वायर का यूज़ कर रहा हूँ। तो हम इस एक्स्ट्रा वायर को कट कर लेंगे। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बजर लिया है और उसके ऊपर मैंने एक एलईडी लगा दिया है। तो इसके बाद मैंने इस बजर के नेगेटिव को इन तीनों ट्रांजिस्टर के कलेक्टर को जो कि हमने शॉर्ट किया था उसके साथ शोल्डर कर लिया है। और यहाँ पर मैं कॉपर वायर की एक कॉइल बना रहा हूँ जो कि हमारे सेंसर के तौर पर काम आएगा। तो उसके बाद हम इस कॉइल को इस ट्रांजिस्टर के बेस पिन के साथ शोल्डर कर लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने इस बैटरी के नेगेटिव को इस पहले ट्रांजिस्टर के एमीटर पिन के साथ और इसके पॉजिटिव को इस बजर के पॉजिटिव के साथ शोल्डर कर लिया है और हमारी सर्किट जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए अभी इसे चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास दो वायर है, जिनमें से एक है फेज और एक है न्यूट्रल। तो जैसे ही मैं इसके पास फेज लेकर जा रहा हूँ, हमारी जो बजर और एलईडी है वो इंडिकेट कर रही है, और जैसे ही मैं इसके पास न्यूट्रल लेके जा रहा हूँ तो हमारी एलईडी ग्लो नहीं कर रही है। तो फ्रेंड्स, कुछ इस प्रकार से जो सर्किट है वो वर्क करता है। तो अब मैं इसके ऊपर सोल्डरिंग आयरन को टेस्ट करके देख लेता हूँ और आप लोग देख सकते हो कि जैसे ही मैं इसके पास सोल्डरिंग आयरन को ले जा रहा हूँ, हमारी जो एलईडी और बजर है वो अच्छे तरीके से ग्लो कर रही है। तो फ्रेंड्स, इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी सोल्डरिंग आयरन में बाहर इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, जो इसके अंदर कॉइल लगी है उसके अंदर करंट फ्लो हो रहा है, तो इसी वजह से हमारी जो एलईडी है वो ग्लो कर रही है। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और आप चाहो तो मुझे Instagram में फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तब तक के लिए Thanks For Watching.